आज के इस आभार प्रेश्वार्पा में हमारे बीच में जार्खन भारती जन्ता पार्टी जार्खन के प्रदेश उपाध्यक्ष बांडर की पूर्गिधायक बड़ीदी गंगुत्री कुजूर जी साथ में भारती जन्ता पार्टी महिला मोर्चा की राष्ट्री मंत्री भारती जन्ता पार्टी महिला मोर्चा धार्खन प्रदेश की प्रभारी आदर्निय आर्टी सिंग जी और साथी साथ हमारी महामंत्री मंजूलता जी और उपस्थित सभी प्रेस इलेक्रोनिक प्रिंट म मेडिया के सभी बंधु भगिनियों को मेरी ओर से नमस्कार जुहार और सभी को भाई बहन के पोईट्र रक्षा बंधन तिवहार की हादिक शुपकामना और धेर सारी वधाई आज का यह प्रेश वारता हमारे देश के यसस्वी प्रमान मंत्री आदर्मिये स्री नरिंद्र मोदी जी को आपके माध्यम से आप सभी प्रेश मीजिया के माध्यम से आभार और धन्यवाद करना चाहेंगे रक्षा बंधन के इस पावन तिवहार के आउसर पर पूरे देश की बहनों को घरेलू गैस में प्रती गैस दोसो रुपया और हमारी उजवला बहनों को जो पहले रिफिल में दोसो और साथ में दोसो कुल चारसो रुपया का रहत या कहदे रक्षा बंधन का एक सौगात दिया है इस रक्षावंधन के सौगात में हम सारे देश की बहने उनका अभार बेक्ट करती हैं और उनके उत्तमच्वासतर दिरगायों होने की कामना करते हैं साथी साथ सिर्फ यही नहीं कई ऐसी योजिनाएं केंदर सरकार के तरफ से महिलाओं के ससकती करन को लेकर क्या महिला केंदरित योजिनाएं चली है हम उजवला योजिना के ही बात करें वर्तमान में 33 करोड लपीजी कनेक्शन के घरेलू कनेक्शन के लाभारती हैं उसमें से 9.6 करोड उजवला योजिना के लाभारती हैं और जो घोसना हुई उस घोसना में फिर से 75 लाख नई उजवला गैस कनेक्शन देने का भी घोसना हुआ है उस हिसाब से हम देखे तो उजवला योजना की बहनों की संख्या 10.35 करोड हो जाएगी तो इसके लिए भी आभाद और साथी साथ चाहे वो हम सच भारत मिशन के तह कर दे जिसमें की महिलाओं को ज्यारप पुएंट सेवन टू करोड सोचाले निर्मान की बात हुई है जिसमें की महिलाओं के स्वास्त के लिए महिलाओं को केंदित कर कर रहे हैं सोचाले निर्मान से महिलाओं के स्वास्त पर असर पड़ा है और खुद हम महिलाएं हैं तो इस योजना के तहट इसके लाभार्थी 81% है मात्री बंदन योजना के तहट जो महिलाओं को 3.03 करोड महिलाओं को जो लाब मिला है वो महिलाएं है इसके साथी साथ प्रधान मंत्री आवास प्रधान मंत्री आवास योजना जिसकी मालकिन या फिर कहदे महिलाओं के नाम मिल है उसमें मालकी महिलाएं बनी है कहते हमारी दीदियां लखपती दीदी बनी है तो ऐसे कई योजनाएं हमारे बीच में हैं और जिसमें नेटरनेटी लीब की भी हम बात करें जिसमें 26 सब्ता की बात है और प्रधान मंत्री गरिब योजना कहता असी करोड़ लोगों को लाप प्री चुला और एक सिलेंडर मुप्त मिला था और इसके साथ कई ऐसी योजनाएं चाहे वो एक रुप्य में रजिस्टी की बात है हमारे यहां जारखन में अपनी सरकार थी तो कई योजनाओं का लाव और लाभानमीत रही थी और आज पुनह रक्षा वंधन के उसर पर आज दन्य प्रधान मंत्री जी ने हम महिलाओं को यह शवगात दिया है उना बहुत बहुत आभार करती है बहुत बहुत धन्यवाद करती है और आभार है आज दुनिया में हम चौत्रे नंबर से दूसरे नंबर के स्थील मेरिकन चलिए आज हम चापान को पचार करके जो आटो मॉबाइल में डाटा डैक्सन जैसी कारियों के लिए जाना जाता है आज डैक्सन वाली चापाँ पोयटा वाली चापाँ उसको पचार करके तीसरे नंबर की सबसे बड़ी आटो मॉबाइल मारकेट भारत बन गई है आज की जहरकन प्रदेश महला मॉर्चा के प्रेस कोंफरेस कारकरम के अंतरगत मंच पर विराजमान भारती जनता पाटी जहरकन प्रदेश महला मॉर्चा की अध्या स्रीमतियार की पुजूर जी इस मंच पर उपस्तित हैं भारती जनता पाटी की उपाध्याच स्यापूर विधायत मांडर से दिरी गंगोत्री पुजूर जी और संचालन कर रही है प्रदेश की महामंत्री मंजुलता दुबे जी और साथ में आज के इस प्रेश वारता के माध्यम से आज पुरे जारखन प्रदेश में हमारे द्वारा कही बातों को पहुचाने वाले ऐसे सभी वारता में हमारी वोशे बहुत बहुत स्वाज़त है अभी नंतन है और आप समी को रच्छा बंधन के सुबहसर पर बहुत-बहुत बधाई भी है शुपकामनाई भी है जैसा कि इस प्रेश वारता में अभी अध्धत जी पुरी बातों को बड़ी विश्कित रूप से कहा है और मैं भी इस प्रेश वारता के माध्यम से आज भाई बहन का जो ये पावन तेवहार हम जानते हैं तक्षा बंधन के रूप में और मनाते भी है और आज इस पर्व को मनाने के लिए चार गुना फुशिया जो बहनों के सेहरे पर दिखाए दिया है उमान्य मुझी जी क तुम धूरा किये गए एक मिरनायक बातों को लेकर है जैसा कि उन्हों ने हम बहनों को एक बहुत अच्छा उपहार देने का काम किया है आज जब हम 400 रहों से गुजर रहें हैं तो सारे बहनों के मुहों से इसी बात को सुनने को मिल रहा है कि आज मोदी जी ने हमें ये उपहार देकर हमें बड़ी खुशी दी है उन्होंने हर सिलेंडर में 200 रुपया हम तो 5-10 रुपय की बात करते हैं सोचते हैं लेकिन इतना बड़ा इतना बड़ा जो 200 रुपया सस्ता किया उन्होंने गैस में यह बहुत बड़ी बात है और ऐसा निरने कोई ऐसा ब्यक्ती ही ले सकता है जो सही रुख से हम बहनों की चिंटा करता है और हम बहनों को ससक्त बनाने का काम करता है और भी कई प्रकार की योजनाओं को आर्ती जी ने रखा आप सभी के सामने तो लगातार आप देख रहे हैं कि महिला ससक्ति करन कहने से नहीं बलकि करने से होती है और मानने मोदी जी के कारेकाल में हम बहने जरूर ससक्त बन रही हैं चाहे वो मंत्री मंडल में महलाओं की संख्या की बात हो या जंधनी योजना की बात हो हरगल नलजल की योजना की बात हो या सोचाले निर्मान की बात हो या स्टार्टप इंडिया में भी आप देख सकते हैं कि आज कितनी बड़ी संख्या में आज हमारी बहने इसका लाव ले रही है मुद्रा योजना की बात करते हैं तो मुद्रा योजना में भी आप देख सकते हैं एक मुद्रा योजना का जो आकड़ा है वो मैं आप सभी के समख छे रखना चाहूंगी अभी तक लगभग 27.6 करोड महिला लभार्थी ऐसी हैं जिन्होंने मुद्रा लोण लेकर अपना रोजगार बढ़ाया है और एक ससकती करन का जो इधारन है वो देखने को मिल रहा है प्रधान मंत्री मात्री वंद्रा योजना जिसके तहप जो हमारी गर्वती माताए होती हैं उनकी चिंता प्रधान मंत्री जी ने की और इस प्रकार की योजना निकाली और लगभग अभी तक 3.03 करोड ऐसा महिलाओं को शहायता मात्री वंद्रा से मिला है तो इस प्रकार हर योजना का लाब आज धरातल पर जा रहा है धरातल में मिल रहा है अपसोस की बात तब होती है जब हम जिस प्रधेश भी रहते हैं हम जिस प्रधेश में रहते हैं यहां की रोटी खाते हैं माटी रोटी की बात करते हैं उस प्रदेश में आज हम सब बड़ी चिंती थे महिलाओं के सम्मान को लेकर, आज यहां पर जिस तरह से दुसकर्म की घटनाये बढ़ी हैं, जिस तरह से डाइन उत्पिडन बढ़ा है, जिस तरह से यहां बलातकार की घटनाये बढ़ी हैं, वो सोचनिये भी से हैं, उसे जुट कर रहें सरकार सोच ही नहीं नहीं लगातार जी सतर promiseни करें कि बाद तो हम The यहां यहां करेंगे। यॉजना नहीं खातम हैं। जो यॉजना सरकार ने देखी चाहे व और किसान सम्मानी यॉजना हो या आपका ये प्रधानवंतरी कि हम बात करते हैं सारी योजना जो चल रही थी वह बंद करके रख दिया गया है बताईए जब परधान मंत्री आवास योजना में आवास कैसे बनता है बिना बालू के बनेगा क्या लेकिन इस बालू को भी जब्त करने का काम किया है तो इस तरह से जो सरकार जो सरकार आदिवासियों के हित को लेकर के सामने आई आदिवासियों के लिए भी वो एक भी कार्य नहीं कर पा रही है सिर्फ अपने हित की चिंता करी अपने सरकार बचाने के लिए वो कई प्रकार की प्रोपेंडा अपना करके जारखंड को कमजोर करने का काम कर रही है तो हम सभी आज इस प्रेसवारता के माध्यम से यह कहना चाहते हैं कि आने वाले समय में अगर इसी तरह से रहेगा तो हमें हेमन सुरेन को हटाना पड़ेगा और भारतिये जंता पाटी महिला मोर्चा इसके लिए ससक्त है, इसके लिए काम कर रही है और आने वाले समय में ऐसे सरकार को जड़ से उखार ठेकने की हिम्मत भी रखती है बहुत लोग धन्यवारता का खर मिला है बताईए इसको दूँ मैं पशुपेश में पढ़ जाता हूँ एक नार सो बिबार प्रेस माध्यारता में आप सबीके समख्षे बहुत बहुत धन्यवारता में आज के प्रेश वारता में भारतिये जन्ता पार्टी महला मुर्चा की प्रेश अंध्यक्ष बहन आर्थी कुजूर जी भारतिये जन्ता पार्टी महला मुर्चा राष्ट्रिये मंत्री बहन आर्थी सिंग जी अपनी बहनों को जो यहाँ पर लाइनप कर रही है ऐसी हमारी बहन मंजूलता जी उपस्तित हमारे सभी मेडिया के बंधुवर भैगनीगन आप सभी को नमशकार है जहार है आज का जो ये वारता है हम देख रहें कि हमारा रक्षा बंधन जो भाई वहन का एक बहुत बड़ा पवित्र विष्टे को ये करता है इस रक्षा बंधन के उपलक्टर हमारे एसस्वी प्रधान मंद्री अपने जेश की बहने को एक सौगाज दिया जितने भी उजवला गीदिया है उनके माध्यम से जो उजवला योजना मिला तो कुल भारत वर्स में 33 करोड यहां कनेक्शन लिया गया है जिसमें परधान मंत्री योजना के तहट 9.6 करोड कनेक्शन एलबेजी के लिये गया है और यह कारी करम एक माई 2016 को प्रारम हुआ दो हजार 2016 को प्रारम हुआ और अपने यहां जब डबल इंजन के सरकार की तो एक बड़े भाई ने गैस सिलिंडर देने का काम किया था गैस चुला देने का काम किया था और आज भी हमारी जो गाओं की बहने हैं वो काफी ECF से राहत महसूश करती हैं क्योंकि जब गाओं में हम जाते हैं तो वहां हम देखते हैं जो पहले की इस्तिती थी की लकडियां से खाना बनते थे पुवाल से खाना बनते थे पत्ते से खाना बनते थे तो उनके जो बीमारियां होती थे उनको काफी हिजात मिलाएं और यह कारिकरम जब आगे बढ़कर आता है तो आज के समय में इसकी कुल अगर हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि 2017 से 18 में 3 करोड से बढ़कर 2018 में 6 करोड, 2018 में 2019 से 20 में 6.5 करोड 2020 से 23 में 8 करोड और 2021 और 22 में 8.5 करोड और 2022 से 23 तक में 8.5 हो गया है जो अपने उजवला योजना के तहर लाभारती है और आज के समय में पूरे भारत वर्ष में जो 200 रुपे का हमारी उजवला दीजियों को जो राहत मिलता था वो पहले से ही है और सभी जो भी LPG गैस के उप भोगता है उन सारे को 200 रुपे का इस समय का मैं बोलू तो एक नायाब तोहफा मिला है मानने परधान मंतरी जी के द्वारा और यह 10 करोड ग्राहकों को 400 रुपे का जो उजवला योजना से हमारे लाभान में थोते हैं उनको 400 रुपे सस्ता मिलेगा जो LPG सिलेंडर का इसी सरकार का बहुत बड़ा एलान बहनों ने आपको सारे विशेयों को रखा मैं सिर्प इस बात पर आपका ध्यान देना चाहत कि अभी की जो बर्तमान हमारे सरकार की इस्थिती है यहां जारखन सरकार की उसमें महिला उस्पिडन का 2023 का जो आंकड़ा है उसमें दुषकर्म के 2020 में आपके जो आंकड़े हैं 1786, 21 में 1617, 22 में 1617 और 2023 में 794 कूल आज तक की जो आंकड़ा है 5814 होते हैं, हत्या की जो मामले हैं कुल आज तक 523, अभधरन का जो मामला है यह 5054, कहेज उस्पिडन का जो मामला है 8030, दायन उस्पिडन जो हमारे जहरखन में यह काफी ऐसे मामले में उनको डायन करार दिया जाता है ताकि उनके जमीन हडब लिये जाए तो ऐसे मामले अभी तक 88 आ हैं और जो घरेलयू इंसा है ने नए जगों पे ले जाया जाता है, महानगरों में लिया जाता है, ऐसी जो घटना है, 6146, तो ऐसी बहुत सारे जो हमारे सिर्फ सीधे तोर पे हमारी माताओं और बहनों के साथ होता है, तो ये आंकड़ा काफी है, और जो सरकार है, वो निरंतर, अपने जो कारे हैं, उस पर ध्यान न देकर, जनता की और ध्यान न देकर, बहनों के और ध्यान न देकर, शिर्फ और सिर्फ जो ऐसे अपराधी हैं, हम सीधे तोर पर अपराधी बोलें, उनको परिस्तराए देने का काम कर रहे हैं, और आज, जो हमारे माताओं और बहनों को ये नायाब तोफ़ा मिला है उस तोफ़ा के लिए हम अपनी और से मानने परधान मंतरी जी को दिल से अभार बेट करते हैं और जो ये सरकार है बहनों से ये पर आपके माध्यम से बात पहुँचाने संदेश पहुचाने का काम करते हैं कि जो तो ये सरकार है, उसे उखाड फेकने का काम हमारी बहने है, घर से बाहर निकल कर करें, बहुत बहुत धन्या बाज़ा है।